नमस्कार दोस्तों, स्वाति भक्ति एंड ब्लॉग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जय हो बागेश्वर धाम, हर हर महादेव, जय जय हनुमान, जय सिया राम। उम्मीद करूंगी आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। दोस्तों, आप सभी से निवेदन करना चाहूँगी कि हमारे वीडियो को पूरा देखा कीजिए। मैं आप सभी के लिए बेहद ही खास उपाय लेकर के आती हूँ, जिसे करने से आपके घर की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। अगर आपके ज़िंदगी में किसी तरह की कोई समस्याएं हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा, मैं उस पर आप सभी के लिए वीडियो ज़रूर ला करके दूँगी। दोस्तों, आप सभी को पता है हम लोग रविवार के दिन सूर्य देव का पूजा करते हैं। सूर्य देव यानी सूर्य भगवान, इस दिन सुबह स्नान करने के बाद सूर्य देव को अर्घ दिया जाता है। प्रत्येक रविवार हम लोग यह नियम करते हैं। साथ ही साथ आप सभी को पता है दिनकर का विशेष पूजा होता है छठ पूजा, जो कि एक बहुत ही बड़ा महापर्व है। इसलिए दिनकर को जितना खुश कर सके, जितने अच्छे तरीका से पूजा कर सके, दिनकर भगवान उतना ही हम पे आशीर्वाद बरसाएंगे। बहुत जगह देखा जाता है कि रविवार के दिन महिलाएं पुरुष के द्वारा व्रत भी रखा जाता है और नियम के अनुसार इस दिन नमक नहीं खाया जाता है। कहा जाता है दोस्तों कि रविवार के दिन अगर आप पूजा पाठ करती हैं और नमक नहीं खाते हैं तो इसका आपको दोगुना फल मिलता है। अगर किसी को शरीर से कोई कष्ट है तो उसे भी रविवार के दिन व्रत रखना चाहिए और बिना नमक खाए। आइए दोस्तों, आज का मैं आपको अचूक उपाय बताती हूँ। दोस्तों, आप सभी को पता है अन्नदान करना एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बात माना गया है, लेकिन अन्नदान करने का भी कोई ना कोई समय तिथि होता है। अगर आप किसी भी दिन अन्न को जा कर के मंदिर में या किसी गरीब को दान करती हैं तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि कौन सा तिथि आपके लिए सही है और कौन सा दिन सही है वह चीज़ आपको विशेष रूप से जान लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आप मंगलवार के दिन किसी मंदिर में जाके लड्डू या किसी भी मीठे चीज़ का दान करती हैं या चावल के खीर का ही, तो वह बहुत ही अच्छा माना गया है। साथ ही साथ अगर आप रविवार के दिन अन्न का दान करती हैं, विशेष रूप से चावल का, तो इससे भी आपके घर के अगर कोई भी समस्याएं हैं, जैसे कि पैसा का रुकावट आ गया है, तो वह भी ठीक हो जाएगा।
और आप सभी को पता है कि अन्नदान करना एक बहुत ही अच्छी बात माना गया है। साथ ही साथ अगर आपके घर के आसपास कोई पीपल का पेड़ है, दोस्तों आप सभी को पता है पीपल में ब्रह्मा विष्णु महेश का वास होता है, इसलिए पीपल में अगर आप प्रतिदिन जल देती हैं तो यह आपके लिए बेहद ही लाभदायक होने वाला है। अगर आप अपने घर में पीपल का पेड़ रखी हैं लगा करके, या आपके घर में इधर उधर कहीं पीपल का पेड़ लग गया है, तो आप अगर उसमें पूजा नहीं भी करती हैं तो फिर भी आपको उसमें जल ज़रूर देना चाहिए। दोस्तों अगर आप पीपल में भी एक मुट्ठी चावल रखती हैं तो इससे भी आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ होने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों रविवार के दिन विशेष रूप से अगर आपके पास जौ है, यानी कि जब भी हमारे यहाँ नया नया फसल होता है तो उसमें से हम लोग गेहूं निकालने के पहले जौ में रहता है, तो इसलिए अगर आपके पास जौ है तो आपके लिए यह उपाय बेहद ही खास और अचूक होने वाला है। अगर आपके पास जौ डंठल में लगा ही हुआ है, उसने उसे आपने नहीं तोड़ा है, तो वह भी आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप ऐसे भी जौ ले सकती हैं। माना जाता है कि अगर आप अपने घर में जब भी धूप दान करती हैं या हवन करती हैं तो उसमें जौ का भी प्रयोग करना चाहिए। अगर आपके घर में किसी को भी धन से, अन्न से या आपका भंडारा भरा नहीं रहता है तो इस तरीके का उपाय करने से माँ लक्ष्मी तो आपके घर आएंगी ही, साथ में आपका अन्न का भंडारा हमेशा भरा रहेगा। इसके लिए आप सभी को एक मुट्ठी जौ ले लेना है। इसे आप अच्छे से साफ कर लीजिए, लेकिन ध्यान रहे जौ पूरा खड़ा होना चाहिए। जौ का यह उपाय आप सभी के लिए बेहद ही खास होने वाला है। आप सब इस उपाय को ज़रूर कीजिएगा। वैसे तो आप बहुत सारा उपाय करती हैं धन को प्राप्त करने के लिए, सुख शांति हेतु, तो इस उपाय को भी ज़रूर कीजिएगा। एक मुट्ठी जौ लेने के बाद आपको पीपल के पेड़ के नीचे रख देना है। पीपल के पेड़ के नीचे इस तरीके से रखना है जैसे कि एक मुट्ठी जौ आप रख के उसे अच्छे से सरिया के सैंत के और उसके ऊपर आपको एक दिया जलाना है। दिया आप सरसों का जला सकती हैं, घी का जला सकती हैं, तिल के तेल का जला सकती हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो आप दिया किस चीज़ का जला सकती हैं। आपके पास जो भी सामान है आप उससे दिया जला सकती हैं। साथ ही साथ आपको एक विशेष रूप से ध्यान देना है कि आपको दिया जौ के ऊपर रखना है।
अगर आप जिस मुख से पूजा कर रही हैं, दिया का लौ उधर से ही होना चाहिए। कहा जाता है कि ऐसे पूजा करने से दिया का लौ अगर आपके तरफ आता है तो इसका मतलब यह हुआ कि जब भी आप पूजा पाठ करके वापस घर की ओर जाती हैं तो उस लौ को भी अपने साथ लेकर के जाती हैं, जो कि एक ऊर्जा का प्रतीक माना जाता है। उस जौ का उपाय से ही आपके घर में भी आपके साथ साथ सुख शांति और माँ लक्ष्मी का भी आगमन होता है। दिया को आप सभी को जौ के ऊपर ही रखना है। ऐसे करने से आपके घर में कभी भी अन्न की कमी नहीं होगी, आपका भंडारा हमेशा ही भरा रहेगा। अब इस तरीका से आप दिया जला लीजिए। उसमें अगर आप चाहती हैं तो वहाँ पे धूप दीप भी कर सकती हैं, अगरबत्ती भी जला सकती हैं। दोस्तों, अगरबत्ती जलाने का भी एक अपना नियम होता है, जो कि आप सभी के लिए मैं वीडियो लेकर के ज़रूर आऊँगी। अब दोस्तों, आप सभी को मैं बताती हूँ, हल्दी एक ऐसा चीज़ है जो कि आप हमेशा पूजा पाठ में इस्तेमाल कर सकती हैं। विशेष रूप से आपको गुरुवार के दिन हल्दी का गांठ विष्णु भगवान जी में चढ़ाना ही चाहिए। माना जाता है कि हल्दी चढ़ाने से अगर आपके घर में किसी भी तरह का शारीरिक रोग है किसी को, तो वह दूर हो जाता है। साथ ही साथ हल्दी हम सभी के लिए बेहद ही खास होता है। आप सभी को रविवार के दिन अपने सूर्य को जो जल देती हैं, अर्घ देती हैं, उसमें एक चुटकी हल्दी दे करके अर्घ आप सभी को देना है सूर्य देव को। और साथ ही साथ आपको उसी जल में थोड़ा सा हल्दी डाल करके पीपल में भी देना है। माना जाता है कि अगर आप हल्दी का पानी पीपल के पेड़ में देती हैं, पीपल आप सभी देखती ही होंगे कि कितना शक्तिशाली बड़ा रहता है, तो इस तरीका से अगर आप उसमें जल देंगे तो वह आपके घर की सारी समस्या को अपने ओर खींच लेते हैं। ब्रह्मा विष्णु देवता का आप सभी को आशीर्वाद मिलता है, माँ लक्ष्मी का आप सभी को आशीर्वाद मिलता है। यह चीज़ आप रविवार के दिन तो कर ही सकती हैं। साथ ही साथ आप अगर चाहती हैं तो सूर्य देव को अर्घ देने के समय आप हल्दी का प्रयोग हमेशा ही कर सकती हैं। ऐसा करने से आपके घर में हमेशा सुख और शांति, धन दौलत का वास होगा। दोस्तों, आप सभी यह उपाय को ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको किसी और चीज़ पे विशेष उपाय चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा, मैं आप सभी के लिए उस पर वीडियो लेकर के ज़रूर आऊँगी। आप हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ अगले वीडियो में।